Hello my dear student, welcome to our YouTube channel ICSE math. हम स्टार्ट कर रखा था हमने चैप्टर factorization, आज हम उसकी स्टार्ट कर रहे हैं भाई 14C exercise. 14C exercise के क्वेश्चंस देखते हैं कैसे। क्वेश्चन करने से पहले हमें यहाँ पर एक आइडेंटिटी सीखनी होगी। आइडेंटिटी क्या है अपने पास, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर किसके इक्वल होता है भाई, एक बार लिखते हैं हम ए माइनस बी और एक बार लिखते हैं ए प्लस में बी। ठीक है भाई, अब इस आइडेंटिटी का यूज करेंगे हम इन क्वेश्चंस के अंदर। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं x का स्क्वायर एज इट इज रखता है भाई, हम x का स्क्वायर को एज इट इज रखेंगे माइनस एटी वन किसका स्क्वायर होता है भाई अपने पास, नाइन का, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ नाइन का स्क्वायर। उसके बाद अब ये देखो यहाँ पे इसको मान लेते हैं हम a और इसको मान लेते हैं हम b, तो क्या बन गया भाई, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, यानी कि इनको एक बार माइनस करना है एक बार प्लस करना है। तो a क्या अपने पास x है, माइनस का साइन, b क्या अपने पास भाई नाइन है, तो एक बार इनको माइनस लिख दिया। अब एक बार इनको प्लस करना है, तो एक बार x और एक बार प्लस में नाइन, और अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। बस इतना ही करना है इसके अंदर। सिमिलरली नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, यहाँ पे क्या लिखा है, nine A square minus twenty five. Nine को क्या लिख सकता हूँ मैं, थ्री ए पूरे का होल स्क्वायर, फिर माइनस का साइन, ट्वेंटी फाइव को क्या लिख सकता हूँ मैं, मैं फाइव का स्क्वायर, तो थ्री ए यानी कि एक बार इस पूरे का स्क्वायर और एक बार इस पूरे का स्क्वायर। तो आइडेंटिटी वन भाई अपने पास क्या बन गई, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो थ्री ए का स्क्वायर माइनस फाइव बी का स्क्वायर। कैसे करेंगे इसको, एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो एक बार माइनस में लिख सकते हैं थ्री ए माइनस में फाइव और एक बार इसी को प्लस में थ्री ए प्लस में फाइव, और ये अपना क्वेश्चन हो गया यहाँ पे कंप्लीट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो भाई क्या लिखा है, इसको थर्टी सिक्स को मैं किसका स्क्वायर लिख सकता हूँ, सिक्स का, वाई एज इट इज, तो सिक्स वाई का स्क्वायर माइनस में वन ट्वेंटी वन क्या होता है भाई अपने पास इलेवन, तो इलेवन का स्क्वायर कर देंगे हम यहाँ पे, तो सिक्स वाई और यहाँ पे इलेवन, तो ए का स्क्वायर पूरा और यहाँ पे हो जाएगा अपने पास बी का स्क्वायर पूरा। तो इसको लिखते हैं यहाँ पे पहले ए माइनस बी और ए प्लस बी। अब six y as it is और इलेवन एज इट इज, एक बार इनको माइनस में और as it is six y plus में इलेवन, और एक बार इनको हम यहाँ पे कर देंगे ऐसे, तो हमारा एक क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर है भाई question number four. Question number four को कैसे सोल्व करेंगे, देखो यहाँ पे फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे सेवन का स्क्वायर और ए एज इट इज, तो ये हो गया यहाँ पे सेवन ए का होल स्क्वायर माइनस में हंड्रेड है, हंड्रेड को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे टेन और बी एज इट इज उसका होल स्क्वायर। तो फिर यहाँ पे बन गया, ये पूरा बन जाएगा अपने पास ए वाई और ये पूरा बन जाएगा अपने पास बी, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, वही आइडेंटिटी जो हमने पहले यूज़ किया अभी पिछले क्वेश्चंस में, तो हम इसमें वही लगाएंगे, एक बार इनको माइनस एक बार प्लस, एक बार इन दोनों को रखना है यहाँ पे सेवन ए माइनस का साइन रखेंगे एक बार टेन बी, एज इट इज़ इन्हीं दोनों को रखना है सेवन ए, एक बार प्लस कर देंगे टेन बी, और ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट यहाँ पे। नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, यहाँ पे दिया है ए प्लस बी का whole square minus thirty six, तो ए प्लस बी तो एज इट इज़ रखेंगे पहले, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में थर्टी सिक्स को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर। अब फिर यहाँ पे बन गया अपने पास, ये पूरा मान लेते हैं ए है और ये हमारा पूरा बी है, तो एक बार इसको लिखेंगे as it is A plus B as it is और ये माइनस का साइन और इसको लिख देंगे वापस सिक्स, और फिर नेक्स्ट में इनको वापस same to same A plus B और यहाँ पे माइनस की जगह पे अगला प्लस और सिक्स एज इट इज़, तो ये हो जाएगा अभी अपने पास कंप्लीट। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले पे भाई, सिक्सटीन को कैसे लिखेंगे, सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं यहाँ पे फोर, फोर का स्क्वायर होता है ना, और C as it is whole square हो गया भाई यहाँ पे, और ये माइनस का वन, तो वन को तो हम वन का स्क्वायर लिख देंगे, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है भाई। तो वन का स्क्वायर हो गया यहाँ पे, उसके बाद एक बार A square minus B square है, वही आइडेंटिटी यूज़ कर रहे हैं हम, तो फोर सी माइनस में वन कर देंगे एक बार, और एक बार कर देंगे यहाँ पे फोर सी प्लस में वन, और ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन को कैसे करेंगे अभी यहाँ पे, वन एज इट इज़ वन को यानी कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ वन का स्क्वायर माइनस में सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को लिख सकता हूँ मैं एट बी का होल स्क्वायर, तो वही आइडेंटिटी यूज़ करनी है भाई जो हमने अभी तक करते आ रहे हैं। वन को एक बार एज इट इज़ माइनस में एट बी को एज इट इज़, एक बार माइनस हो गया, इन्हीं को एक बार हम वन प्लस में एट बी कर देंगे, प्लस हो गया, तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया बस। उसके बाद नेक्स्ट देखो भाई नाइन का और सिक्सटीन का, नाइन को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे थ्री का स्क्वायर और सिक्सटीन को लिख सकता हूँ मैं फोर का स्क्वायर, यानी कि इसका पूरे का होल स्क्वायर हो गया, माइनस में ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है भाई फाइव का, और एक्स एज इट इज़ तो इसका होल स्क्वायर, यही सेम टू सेम आ गया। अब एक बार इसको और इसको माइनस में एक बार प्लस में, तो लिखता हूँ मैं यहाँ पे थ्री अपॉन फोर माइनस में फाइव एक्स, एक बार माइनस लिख दिया और एक बार इसी को हम थ्री अपॉन में फोर प्लस में क्या कर देंगे यहाँ पे फाइव एक्स, तो एक बार माइनस में एक बार प्लस में, और ये क्वेश्चन अपना यहाँ पे कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, जेड स्क्वायर ठीक है एज इट इज लिख देते हैं जेड स्क्वायर को माइनस में वन फोर्टी फोर किसका स्क्वायर होता है भाई ट्वेल्व का, तो मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन ट्वेल्व का स्क्वायर, तो फिर वही इक्वेशन बन गई अपने पास, ए का स्क्वायर और ये हो गया बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, आइडेंटिटी यूज करेंगे एक बार इसको z minus one upon twelve minus में और एक बार z plus one upon twelve, और ये हमारे यहाँ पे क्वेश्चन ये भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर टेन कर रहे हैं भाई। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या करना है, वन को एज इट इज़ लिखेंगे स्क्वायर करके, माइनस में इसको एज इट इज़ लिखेंगे ए माइनस बी का स्क्वायर। अब वही बन गया अपने पास, ये हो गया ए का स्क्वायर और ये हो गया अपने पास पूरा बी का स्क्वायर, तो आइडेंटिटी वही लग जाएगी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो वन को एज इट इज़ हम यहाँ पे रखेंगे माइनस में और ए माइनस बी लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है भाई। उसके बाद नेक्स्ट इन्हीं को वापस प्लस कर देंगे, वन प्लस में ए माइनस बी। अब यहाँ पे माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करना, देखो भाई कैसे करेंगे, वन माइनस को ए से करेंगे तो माइनस का ए, माइनस को माइनस से करेंगे तो प्लस का साइन और बी एज इट इज़, तो ये हो गया। उसके बाद इसको एज इट इज़ लिखना वन प्लस में ए माइनस में बी, और ये हो जाएगा अपना क्वेश्चन कंप्लीट। उसके बाद चलते हैं भाई नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में भी ऐसे ही करना है, ये हो गया अपने पास ए का स्क्वायर और ये हो जाएगा अपने पास बी का स्क्वायर, साइन है बीच में माइनस, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो कैसे करेंगे भाई, इनको एक बार माइनस एक बार प्लस, तो लिखो तो थ्री एम माइनस में एन माइनस में एम माइनस में टू एन, एक बार ये हो गया, और एक बार इसको लिखेंगे प्लस में, तो थ्री एम माइनस में एन, थ्री एम माइनस में एन प्लस में एम माइनस में टू एन, एम माइनस में टू एन, तो ये हो जाएगा भाई अपने पास, ठीक है। अब ये तो ठीक है अपना, बट इसको थोड़ा ठीक करना पड़ेगा। कैसे, three m minus n as it is लिखते हैं, थ्री एम माइनस में एन एज इट इज़, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस को एम से करेंगे तो माइनस का एम हो जाएगा, माइनस को माइनस से करेंगे प्लस का टू एन हो जाएगा भाई, ठीक है। और ये एज इट इज़, इसको एज इट इज़ ही लिखना वापस, three m as it is minus में एन प्लस में एम माइनस में टू एन। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं भाई, कैसे। अब थ्री एम में एम को माइनस करना है, थ्री एम में से एम माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा अपने पास, हो जाएगा टू एम, माइनस का एन है और प्लस का टू एन, यानी कि टू एन में से एन को माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा अपने पास भाई, प्लस का एन बच जाएगा। इसको एज इट इज लिख दो। अब अगले वाला थ्री एम को एम में ऐड करते हैं तो हो जाएगा भाई फोर एम, माइनस का एन और माइनस का ही टू एन, तो माइनस वाले क्या होते हैं, दोनों अगर माइनस के हो तो साइन तो माइनस का रहेगा और ऐड हो जाते हैं, एन और टू एन कितना हो जाएगा अपने पास भाई, थ्री एन हो जाएगा, और ये अपना यहाँ पर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कैसे करेंगे भाई देख लो अपना, three x plus two y का होल स्क्वायर माइनस में है two x minus three y का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको मान लेते हैं हम ए, इसको मान लेते हैं हम पूरा बी, तो आइडेंटिटी वही बन जाती है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। एक टाइम इनको माइनस में रखें, एक टाइम प्लस में, तो रखते हैं पहले थ्री एक्स प्लस में टू वाई, एक बार इनको माइनस में रखते हैं भाई, माइनस में ये वाला एज इट इज रखेंगे, टू एक्स माइनस में थ्री वाई, ये इनको रख दिया हमने यहाँ पे माइनस में, और एक बार इनको रखेंगे प्लस में, three x plus two y as it is, three x plus में two y as it is, और प्लस में यहाँ पे रख देंगे अपने पास, ये आ जाएगा two x minus three y, two x minus में थ्री वाई। अब सोल्व कर लेते हैं थोड़ा इनको, three x plus two y as it is रखो यहाँ पे पहले, थ्री एक्स प्लस में टू वाई, साइन को अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस का टू एक्स और minus minus plus three y, अब उस वाले को रखते हैं as it is, three x plus में टू वाई प्लस में टू एक्स माइनस में थ्री वाई। अब थोड़ा सोल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को कैसे। देखो थ्री एक्स में से टू एक्स गया तो अपने पास एक्स बच जाएगा, टू वाई में थ्री वाई ऐड करेंगे तो कितना हो गया भाई टोटल फाइव वाई, तो ये हो जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस में फाइव वाई। नेक्स्ट देखो थ्री एक्स में अगर मैं टू एक्स जोड़ता हूँ तो हो जाता है अपने पास फाइव एक्स प्लस में टू वाई में अगर मैं थ्री वाई को माइनस करता हूँ, देखो माइनस और प्लस, ये टू है ये थ्री है, थ्री बड़ा होता है दैट्स वाई हम यहाँ पर साइन लेंगे भाई माइनस का, किसका लेंगे माइनस का। अब माइनस करते हैं, तीन में से दो गया कितने बचेंगे अपने पास भाई वन, तो यानी कि वन वाई बच जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा भाई अपने पास एक्स प्लस में फाइव वाई और फाइव वाई माइनस में फाइव एक्स माइनस में वाई। ठीक है भाई, तो हमने यहाँ तक कर लिया क्वेश्चन ट्वेल्व। उसके बाद हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से आगे। अगर आपको यहाँ तक कोई भी क्वेश्चन में डाउट आता है, इसे प्रीवियस वीडियो भी हमने कर रखी है फोर्टीन ए की और फोर्टीन बी की, आप वो भी देख सकते हो पीछे जाके। ठीक है भाई, और इसमें अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हो। Thank you.